बीते साड़े नौ साल में भारत में बनाए है विकास के नए कीर्थिमान। ऐसा विकास जो मानव केंद्रित, सर्वसपर्शी और सर्वांगीन है। ये शस्वी प्रथानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेत्रित्व में दुनिया की शिर्ष एकॉनमी वे भारत का स्थान तस्वे से बढ़कर पांचवा हो गया। भारती आकांग्शाओं ने जहां विज्ञान जगत में जांद की उंचाईयां छुई। वही जनसीवा, सुशासन और गरीब कल्यान को सर्वोच प्राथमिक्ता मिली। विज्ञास की इस अनवरत और अभूतपूर्व यात्रा को युवा शक्ती के सपनों, सामर्थिय, उर्जा तथा उत्साहने नई ताकत दी है। युवा शक्ती के सपनों को पंक देने के लिए मोदी जी के नेतरित्व में स्किल और नवाचार से लेकर स्टार्ट अप, रोजगार और स्वरोजगार तक लगातार नए अवसर और नए संभावनाएं सुरिजित हुई हैं। इसका लाब करोडों युवाओं को मिला है। सरकारी और गैर सरकारी दोनों ही छेत्रों में नई नवक्रियों की संभावना लगातार बढ़ रही है। प्रगती का इक नया विश्व आपके सामने खुल चुका है। इसी श्रिंखला में तस लाग युवाओं को सरकारी नौकरियां देने का महाभियान रोजगार मेला युवा शक्ती को राष्ट निर्मान के संकल्प से समन्वित करने की दिशा में एक एहम कदम है। भारत सरकार और सहयोगी राज्य सरकारों द्वारा मिलकर रोजगार के लाखों अवसरों का स्रिजन किया जा रहा है। रोजगार महाभियान की इसकड़ी में आज रोजगार मेले में तेश भर से चैनित 51,000 से अधिक युवाओं को सरकारी नौकरी का नियुक्ति पत्र सौंपा जा रहा है। उमंग, उर्जा, उच्साह और नई सोच से भरे ये युवाद, डाक विभाग, भारतिय लेखा परीक्षा एवं लेखा विभाग, परमानु उर्जा विभाग, राजस्व विभाग, उच्चतर शिक्षा विभाग, रक्षा मंत्राले, स्वास्थिय और परिवार कल्यान म अधिकारी, डॉक्टर, प्रोफेसर के रूप में नए भारत की विकास यात्रा का हिस्सा बनेंगे। रोजगार मेला आज युवाओं के सपनों को सच करने का सशक्त माध्यम बन चुका है। विक्सित भारत के संकल्प से जोड़ रहे सभी कर्म योगियों को बहुत बहुत बधाई।